बाटा आयें स्बालेकंम आज हमारा जो है फिर्स लेक्टर है और ओन्लैन क्राशिस का स्टार्ट कर रहें कुछ जो है इसमें इसूर होंगे कुछ परवर्वाश हूंगे इनको पर भाजिये पर बटाता हैं तो चैंच होगे आज हमारी फुर्स वीडियो है करने वाले हैं आपके साथ आज को हमारा टॉपक है वह क्या है आज हमारे पास जो है वह एटमिक मांस है आप यह वीडियो सब्सक्राइब बना रहा हूं यूट्यूब पे आप जो है वह इसको एक सेटिंग होती है जब स्ट्रेमिंग चल रही होती है वहां पर 480 से आप इसको 720 कर देंगे तो आपको सही से नजर आएगा और हेड़फोन यूज करके कर आप भी सुनेंगे तो और बहतर आपको में आवाज दूएंगे वह सुनाई जाएगी तो फोकस करें असान है बहुत सिंपल है तो आज का टॉपक है हमारा रहो क्या है हमार आप छे चीजे होती हैंा डाम सबस्केमिकलान आप स्यूद्रियन हृँ ठीशल में होती है किhou तो तीयूंस्त्य और है नज की का बैर पढ़र्यों होतीकृ मत में आपको में बताता हूं हमारे पर कोई भी अकेला होगा तो इसको मोलीकूल भोलेगे जिसे हैं कि हमने सारी वड़े क्लासिस में पर फास गर होगा तो ताहिक हम अपने में टॉपक पर जल से जल आ सके आपको पर पर बात कर सके हैं अगर ये कमबाइन हो जाते हैं ये C, O, O, H ये कमबाइन हो जाते है हमारे पार CO2, CO2 , στο water , NCl लिएकों ऐसे हैं जब कोई भी अकेला होता है तो इसको बोले जाता है, atom, जिए combination of atom होता है, तो इसको बोलते है molecule, molecule की definition ही यह है, combination of atom is known as molecule, अब आज हम क्लास में बात करे थे, molecule दो किसम के होते है, एक हमने पढ़े थे ionic molecule, एक हमने पढ़े थे covalent molecule, क्या होता है, कैसे होता है, क्यों होता है, हम स्लाइट क्लास में कसा कर चुकयिן, yhte किसम के होता है, molecule में था किसम होते है, एक हम हमaire पास होता है, तो कवेलिंक होते है, सही है, covalent molecule में, covalent bond प्रिजम होता है, स्यव recursos5, जिए सथे कोवरे थे sudah है, अब तो इस है और यह पर पास है और हमारे पास यहां वह को पर इसके अंदर जो है वह हमारे पस आयोनिक बॉन होता है यह भी आपको बिल्कुल पानी चाहिए तो कि आज हम क्लास बारे में बात कर चुके हैं क्या डेफिनेशन आयोनिक बॉन्ड की बॉन फॉर्म ड्यू टू टू ट्रांसफर ऑफ एलेक्ट्रों इस डोन इस आयो तोड़े से आपको फिर से बेसिक आजाए एक होता है एक होता है हमारे पास यहां पर होता है होता है एक हमारे पास यहां पर बटा होता है और एक हमारे पास यहां पर बटा होता है और एक हमारे पास जो होता है वो होता है एंपेरिकल फॉर्मुला एंपेरिकल फॉर्मुला का दुदा नाम भी क्या है आपको बता हुआ मैं इंपेरिकल फॉर्मुला चोता हमारे पास ज क्या है कैसा है और क्यों यह नाम क्या होता है अब इसके बारे भी हम बात कर चुके हैं हमारे पास नमबर और प्रोटोन और एलेक्ट्रोन फिरेंग एंटम इस अनले से इसम एडिक नंबर इतमिक माश क्या हो तो आज हम आज का यह हम करने वाले मैंने को गाता है किसी बीचीज की दो प्रचान होती है एकर है जा बइंपकुरू सिकि प्रपास यह दो छीज़ है आ आम है वहाश्य ऊंलिए नमबर टृट इससे प्रचाना जाता है एंट खर GAV तो पिंट और हमालों था क्षों हो करता है कि उसमें कुछ टुक्ड टृट पेडिम को में एक बाइब हो और एक मास वह एक आपको रिप्रेजेंट करते हैं इसको को बैद में कि बारे में आज बात कर रहे हैं और और एंपरिकल फ्रॉर्मॉला और माश जो शोगर रहा होता है वो बॉन्द को बॉन्द कर ऑड़ा और फ्रॉर्मॉला सोडियम है मैंने उनको बता था लौक और सोडियम कोई भी मेंबर अगर हमारे पास मौजूद है जो हें bond formation में जिसे एने से एम जी ओई एग लाइच न एएच तो वह आइनिक बनाता है क्वोज़ा बनाता है वह आउनिक बनाता है अगर कोई भी मेंबर एस व्लोक अले में मौझूद अधर तो वह आईनिक बनाएगा आईनिक बनाएगा वाला किसका हमारे पास है एनसपेका यह formula mass है यह formula fuhtus होना है के एंदर है हमारे पास किस के अजर है इसका हुए फिर्मूला है क्वाले यह कौविलन्ट कंपॉंट का हमेशा मोली कि लव घुला होगा ऑउनका वजन अथारा 18 यह हमारा पहुजन है यह मॉझीलर मांस कि यह कॉलेंट कंप zou तू यह मॉलीकिलर मांस में आएगाrin लूजेकिश करें Allगा गाएंगी वी बात करेंगे तो हमारे पास हम घंपार व दू ayud लंगे पर लेकिन हम मॉलिकोलर पादेनिक । प्रिस्टाइन लाए हम यहां से जलते हैं यह नंबर उट सिनल करें इन पर स्विक reicht मीश में में इसकर मुताओंगा तो आप वीडियो को पॉस्ट करके इसको लख सकते हैं और उसको जो है आगे को ही बात driving चल्ट पर पिजिए रहें तो आगे चलेंगे नहीं तो आप वीडियो कर सकते हैं इसको कल हमारी जूम पर ओंलाइन क्लास भी होगी इसी वीडियो के बारे में तो आपको बात यहां पर समझ नहीं भी आई है लगा कोई सवाल है तो आप साइड में एक पेशके पर सवाल पर समय आप से यहां क्या पर जो हुआ शोंडेश करते हैं क्या होता है क्यूं सब्सक्राइब करते चलिए जाते हैं मैं तुद्धा बड़ा बड़ा करेके दिख रहा हूं कि आपको नजर में आए अब आजा हमारे पास जो है अटमिक मास क्या है एक तो सिंपल डिफिनिशन इसकी जो हम बात करते हैं इसके बार में क्या है वो नंबर और प्रोटॉन और नूट्रॉन प्रेजन नुक और प्रोटॉन और नूट्रॉन दून का मिला क्या है एं नूट्रॉन इन नूकलियर्स और अनी एंटम और अनी एंटम इसकार एंटमिक से सोडियू के बात करें हों पर कैसे वह नंबर और और फार में हमारे पास को लोते हैं अब अमएछ yang बहुत पहले शेल में अंदर दो पाई जाते हैं हमने प्लासमी बात की पहला शेल के होता है इसमें वह दो यहां पर आगे बटा शेकिन शेल हम आपके एल होता है और आठ पाई जाते हैं अब इसका एक नमर के ग्यारा इलेक्ट्रों होंगे की तरहें जाते होंगे ग्यारा कॉन और नकलिस के अंदर बात कीजिए तो इसकी तरहीं हैंने प्रोटॉन प्रोटॉन में इसके अधर ग्यारा ग्यारा प्रोटोन होंगे पटा स्केंदर पास और इसके अंदर जो हैं ग्यारा नीट्रोन के तो नीट्रोन है बारा एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा तो नंबर प्रोटोन इसकेंदर जो हैं वह ग्यारा है नंबर प्लस कर लेंगे तो यह प्रोटोन इसके अंदर 11 है इलेक्ट्रोन इसके अंदर 12 हैं दोनों को मिलाएंगे तो कितना हो जाएगा 23 अब 23 इसका सूर्णियम का इक तरीका है डिफाइन करने करें अब यह एक तरीका है डिफाइन करने का दूसरा तरीका भी वह क्या है हमने पहले बहुत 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 जब से हमने स्टार्ट की है स्कूल में तो हम एटमिक मास के बार कश्क कर चुके हैं अब हम बात करें आगे मास के बारे में आपको आसन है बहुत सिंपले कुछ भी मुश्किल नहीं है अब जो बात है वो बात यहां पर यह है कि एक बार एक शक्स ने क्या क्या है हाइड्रोजन उठाया हाईड्रोजन इटम उठाया और उसने सको वजन करने की कोशिश रिक्र partie मेस्का जो यह हाई只有 यहिए मास ओर तो इसका हाइड्रोजन कितना आया कैसे आया 1.6 इंटू 10 पावर-24 ग्राम 1.6 इंटू 10 पावर-24 ग्राम जो है वो उसका वजन आया और 1.6 इंटू 10 पावर-24 ग्राम ऐसको जाए मैं खोल हूँ अगर इसी नमबर बता है यह नमबर ऐसा है जिरो पॉइंट एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारह तेरह चोज़ा पंदरह सोला सतरह अठारह उनेस बीस एकिस बाइस तैस तो हैं वह मैं पर वन सिक्स अगर यहां पर था तो एक दो तीन पांच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारह तेरह चोज़ा पंदरह सोला सतरह अठारह उनेस बीस एकिस बाइस तैस तो यह इतना है यह महां से किसका हाइड्रोजिन का यह 0.0000003 फिर वन सिक्स ग्राम केजी भी नहीं ग्राम में इतना है अब यह इतना वजन है इतना वजन ह नहीं है कि यह आपको अगर ना मैं पांच छे हाड्रोजन उठा कर आपको मुझे मारूंगा भी ना तो आपको लग जाएगा पता बिन जाएगा लगा भी नहीं भी लगा इतना हलका यह इतना हलका इतना हलका वजन 0.001 ग्राम है 1.6 ग्राम है यह बहुत छोटा है हर से ज़ादा चोटा बात यहां पर ही कि इसको किसे ना पनेंगे यां इसी कौन सा गभी इससी कौन सा फिसिकल बेलांस है क्यूंसी मशीन है इस कौन सी जीस से इसको ना प सकते हैं इसको आप कुछ भी करें इसको आप नहीं सकते तो फिर कैसे बताएंगे हम लोग किसी भी एटम का मास्क इतना होता है कैसे इसको हम डिफाइन करेंगे अगर हमसे पूछे आप जो बड़ा प्रोफिल्म था किसी भी एटम का मास्क इसको कैसे बताएंगे किस तहां से यह करें यह बहुत बड़ा मस्ता था किसमेंगे में जो सारे केमिस्टा है सब पार्क में बिठें वाजी चाए बनी से लिए टक बिस्किट में हुआ हैं कि चाए पकड़ी बिस्किट पकड़ा य। तो तो नहीं किस तरह किंए मास को आगर गर समस्द्द का हमी किसी भी एक्टम का वजल तो किस तकर ममक्राइब, इन इनका वजल तो इतना छोटा है कि मजाशीन को यसी जीज नहीं कोई टक्निक सके, इनका वजल सकते तो यह बहुत बड़ा मसल़ा था! आपको इस मसले का अंदाजा नहीं है बहुत बढ़ा मसला है एक बहुत बढ़ा मसला है क्या आपकिन करें किसे करें कहां जाएं किस से हों तो फिर फैनली उन्होंने एक आपस में बेटके के सारे ने आपके से बैटने ओने हमें किन दोपड़ किसी और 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 से लड़ी हृ transact हमारे पास पर चाहा हमारे यह हैं और आ अब यह बर दो मतंदों आए नियुक्त। अर्चर नने कोई बीच की बात आज रही है, कि मैं आर्चर पर नहीं की आ ने के है, तो और लोग आहे हैं हमारowego क्या आफप्रक्रक्वा closing है? बहुत मुश्किल है यह वजन नाप तोलना बहुत मुश्किल है यह वजन नाप तोल नाप तोलने कि अगर आप कोशिश कर रहे हैं या सोच भी रहे हैं यह वह प्यूंसिबल नहीं है भाई तो केमिस्ट वाले क्या है वह बेठें और बेठें उन्होंने एक बात पर बनाए किया हम आजके बाद इस बात को मानेंगे जानेंगे पचानेंगे यह बात एक यह यह आएग नाम है इसका कारबन किया नाम है कई क कारबन कारबन इसको जो है अगर आप बोलना चाओ तो आप बोल सकते हो रहा होता है अग्लेस्ट तो आप इसको गरोगरना चाहूं आल एलिमेंट बोल सकते हो बढ़ जार किसम के अलग अलग केमिकल कंपाउंट है तो उस में से आट सो सिर्फ कारबन बनाता है आपकी जितने भी ठोटल एकसु अठारा हमारे अभी तक बड़ा जो है उसमें से अगर वह अजार कमिकल कंपाउंट बना रहे तो उसमें से आट सो अकेला कारबन बनाता है हार्डरीजन मिलकर हाड्रोजन जकर करवान आठा स्था बAmिल के बनाता है। तो हमारे पास करवान बहुत तर्वान बहुत सारे केमिकल Kalver Prof Saru मुलिकटी बनाता है। इसको किंग ओफ आल मिल में बेडिया कब всего किंग ओफ आल एलिमेंट पल्सका हुआ है। कारवान का मास है कारवान में हमारे पास 6 प्रोटोन होते हैं 6 इलेक्ट्रोन होते हैं 6 बारा है हम तो स्य होता है थैट सी एकल टू hugging अब जो है अगर में दूद्ध देने जा रहा हूंन का मुझे एक डैसन दोय है वह अगर में जो हैं वह एप्र लेने जात हूंने किलो बोलूइए सब्रिक पीड़ने जान हो यह बोलेंगा कपड़ा देने जा रहा हूंतु है मुझे पांच मीटर कपड़ा दे दो आज के बाद आप दमाह में बाद डाल दें एक मास क्या एक खास यूनिट में इसको नापते तो रहते हैं इसका नाम है क्या है एंका फुल्फॉमिस एंटर मम शली इंक और अमकिम यूनिट कैने मास एक है इंटर मस्यूनिट में वो क्या है एटर वी निटे नाम आपने तोलने का यूनिट क्या है क्या है अड़ाय का यूनिट मा 6 पे न इसे कभ और गर ज़से करें धर बलें आपल को यूनिट का है किलो क्राम मुरगी का मुर्गी लेने का बटा अप्ट माम्त विल्व फूठी इसको धिया उकर अग इटाय इसको अब जो है सी क्या है 12 Amu यह 12 gram है इसको यह भी आप लिख सकते हो चाहिए तो यह नहीं भूलना है पिटा कि जो है जो है वैसे बहुत चाहिए चीज़ों में लोग नाप तो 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 फिलाल आप नाम बोले एक ग्राम दूसरा Amu करबाल के मांच 12 एम यू घाटा है इसमें इसका वजन नापा चाहता है इसमें वजन नापा अगर मिज़े बुच्छ दूद्ध दूद दूद दूद्ध तो एसा नहीं हो सकता वह मेसा किलो में या लीटर में होगा तो तो नहीं When आप तो दूद्ध को नहीं वो Atomic Mass Unit M U में होगा या ग्राम में होगा वो किसी और चीज में नहीं होगा तो क्या बोलते हैं बटा अब कारवान का मास है अब कारवान कींग ओफ आल एलिमेंट है क्या बोला गया गया हमारे पास कारवान के वजन है आप कंपेर प्रया आपकी अलिमेंट के वजन को आप कारबान के एलिमेंट से कंपेर करें बाकी एलिमेंट के वजन को और जो उनका वजन आए वो उनका एक्ट्रमिक मास होगा ये बात मैं समझाता हूं सही है यह बोला हुआ थो पकड़ दो पकड़ लो चोड़ो नी इसको और प्र यह बात आपको सही से मजह करें ही आजो मैं इसको मिटाता हूं यहां पर भी इसको मिटा आप क्या था आप कारबान के वह किंग आल इलिमेंट है वो हमको पता चल गया है और जो है यह आट विक मास्ड लोटने सब्सक्राइब कारवान का तरह 25 किशा आप नहीं सकते हैं तो जो बात है उसको compare करो क्या करो compare करूबा की element के मास को उसे compare खो hydrogen helium है यह है लीटियम है उसके वार हमारे पास रोता है यह बोरॉन इसके बार मैं पास होता है यह बॉर्ण इसके पार मेंपास होता है ईने उनके नाम क क्या रखें अब इनके साथ पर आप इन Sulan करो करह एक हो तो कप ऑधर के आप कारबां के माज से जो है वो एक इन बाकिसम और विजलों को कारबान के से आप एंप जो है वो एक अधवनय को कि कमपेरी करें जब आप जब कुमपेर करेंगे जब है अध़ी। ने एक हुज समझा का हृच्रू सम्हें इसका कैंधर चब कमपेर किया mint तराजू बना तो तराजू में सही होगा नहीं मगर जब जो हैंने और खूसे समझाने के लिए जब लोगों क्या क्या यहां पर कंपेर क्या किया तो क्या पाया जब एक साइट पर इन लोगों ने रखा कारवान है रखा यह तराजू नाप तो नहीं सकते हैं कि समझाने के लिए अपका में बना रहा होती है यह एक साइट पर रखा रहा है नहीं कारबान दुस्य साइट पर रखा हाइडरोजन तो बटा जो तराजू था कि दोनों लेवल में दोनों लेवल में जैसे कारबन रखा हाइडरोजन रखा जो हैं क्या हुआ तराजू रखा तो जो हाइडरोजन वाला है वह उपर से लेगा कारबन वाला इंडिजी चले गया कि अपर नीचे आगया क्या हुआ हुआ कुछ इस तरह से हुआ क्या है कि यहां पर दो गया है कि यहां पर बन यहां उपर ऊड़े गया कि कारबन जो है वो सौरी हाइडोजन यहां वो उपर ऊड़े है हाइडोजन जो वो उपर उड़ कान का वो brag में इस्का मतलब है हमारे पास जो बढ़े हैं किसका मारे पास का फूंक्म वह का न यह का ओंपर चलए तो यहां कान्सना का अश्यमा मंतब का अश्यमा कर मैं leopard को कंचक्ना चल लगिए हर्यूं उपर चे लग लग गया है इसका मतलब किसे कारवान से हर्य का है करवान से इन्होंने क्या किया इधर है कि यह मोग से हुद्ध नथे रह Barack का उधर ऐसे नात तुरिका पालक तो एक किलो का वट्टा वह एक जगा पी होता है कभी चेंज कर लिए प्यासे कभी कि निली टो ओफना भाग न Bear cannot भारी तर बारी ने और यह झाओ जब रिख्षप तो यह तो पर रिखा और किया रिंघ अम पर अब जो है वह वह थोड़ा साथ भारी है हीलियम हारवन थ्दोड़ा भारी है रखा इतना फर्क निए है जैक लिटीयम निए है तो इसे टार्ग किम और हो रहे है जब रखा इननों बोरोन रखा एक साथ पे कारबान ही रिट्श सार एक निए हाट अफ्रक नहीं बहुआ हर यह ब्राबर यह बंभी कार्बान यां भी कार्बान तो यह ला नहीं जब इन्हों ने रखा नैट्रोजिन जादा भारिये अस कंपेर टू कार्बान तो कार्बान उपर गया तो और फरीक्स और फड़ा जैंके, ज्ञेशे तो नीचे चलता जा है तो इन्होंने क्या किया कार्बान के मास को बाकी एलिमेंट के मास से और जो कंपेरिजिन में जाब आया वह बोला एक्टमिक मास से किसका उस एलिमेंट का जिसे जिसे मैं फिसे बहुताँ समझने की बात हैं, समझने की बात हैं, हाइड्रोजन रखा, कार्बान रखा, एक जगा हाड्रोजन, एक जगा कार्बान, जैसे ही इन्होंने छोड़ा आज को, तो ये नीचे लग गया, कार्बान उपर, हाड्रोजन उपर, कार्बान नीचे में, बार बार जो हैं, किसको करवान बोल रहा है कि रखा कारवान रखा हाड़िजन और जब थोड़ा तो हाड़िजन गया ऊपर कारवान नीचे अब केमिस्टी उन्हें बताया कि जो है वह हमारे पास कारवन कारवन भारी है हाड़िजन हलका है हलका आधि और नीचे अब कितना हलका है वहाड़िजन टाइमस हलका है कि हमारे पर अगर कारवन का वजन बारा गुणा है कारबन का वज़न अगर 12 गुना है तो जो हैं हार्डरोजन का वज़न इसके मुकाबले में जो हैं वो 112 थे कितना है 112 इसका कारबन का बारवा हिस्सा आखरी हिस्सा कितना अगर मेरे पास सो रूपें कितना रुपें सो रूपें कितना रुपें अर्षद के पास 25 रुपें तो आपके मुझे सर के सकते पास से पारोबर अर्शक के पास 25 रुपे इसको यू कि बोलते हैं कि सांब पारोब जो हैं सर के पैसे का छ्वासा है solid 25 पच प andersो corona पत्षीट पच्छीश सो पत्षीश सो फिर फृय होता है तक मेरे पास कितने रुपें कितने रुपें है अल है पास i am अर्शर के हैं मेरे पास रुपें पत्छीषर रुपें गार्श्र के पर रुपें है एधि यू मुझान ङए कि उचाँ निर सै 52 पच्छीस के बराबर है तो आप यू बच्छा थे के पाथ 25 रुपई या चोता हिस्सा है सर के पेसो जितना अब कारभान का वजन कितना है कारभान का वजन बोला के का वजन है किसका कारभान के मास का वजन 12 हिसा है किसका कारभान के मास का बारा गुन जादा बहरे है हाइडरोजों कारभान से वन अपान 12 टाइम्स हलका है एक व्यूंट टूट टाइम्स अलगा तो यहां पर क्या है यहां पर जो बात वो यह बात है कि कार्बान है वह वह ब्रूल्ट सब्सक्राइब क्मेर क्टिकए कर्वांच में कारवांच के केया है क loro is live क्या सब्सक्राइब क्वास के ऊच्छी कर्वांच के लिग में सिरिंघे दो करवान के बार तो चाइडरोज। के बाति थो हट्रोजन आ गया हैं इत्ना फ्रक नहीं आ इन फ्रक थोड़ा कम आया करभार कि कने फ्रक थोड़ा कम आया तो का के जो हीलियम है वो इतना हलका नहीं है वह हमने पर सुब दो है वह स्काइब लें तर गैवर्च को फिर्न और सकते हैं की वुर्ण तर घण इसे का दो जब कंपेर खिया किसंट को एटम के मज़ harvest के तो यह बताया कि हाइड्रोजन जो है उसका वजन इतना है जिदो threats का करवान का मैं तर ऐगर उसके ृषरसे करें कारबान कीका 12 हिस달い उसको एक आकरी हिस्सा होगा उतना वदन किसका कारबान का ओ likewise है उझा है का वाजन है लोगद्डलन का वाजन कीवान का वरजन हैं कितना जो है 1 जो आपन 12 करवान के मुकाबले में तो हमारे पास क्या गया एक technique निकाले गई, टेखनी क्या थी, atomic mass म 快 सकते स्कोंते नहीं किया सकता तो इनका वज़र्य मतिकरने के लिए क्या गया, कारवान को standard उठाया, और उसके वज़न से बाकियों के वज़न को किया कि न recruit ग्युद्थ को गंप्र एस साज्वेट इस हैं। नों यौ जो है यह हमारे पास से एक्टम कष़न को बता a अब अब हम लिखेंगे definition atomic mass की जो बने बात है कि उसकी बुन्याग पर लिखेंगे मगर उससे परदे में आपको एक बात बता चाता हूँ पड़ा hydrogen जो है hydrogen जो है आपको लग रहा होगा कि वो एक element है आपको लग रहा होगा कि वो एक element है ने के Also हैoh, vamos are double, 2,000 में hardrogen iye सक्षे जो हम अई हर्डो disability हुआ है में एक emotion अए है मगरे इक 3-डली किसमे और होगा क्पा के ऊब आप उसके हैatus ही और आप इसको नियुकर का हन आपते पार हैं है अब ऑब कर सकते हैं मोस म् करके फिर आप कर अब इसको नोट कर सकते हैं आजाने अब जो बात हैंव आप यहां से आगे हाँ नहीं पर बात हैं और हम आप तक हैं बात कि वह पहले पर पहले अब हमें को बता हो कि तीन ताइप होता है है ताइप का है कि अ चाइब ऐसन एक नाम हमारे पास यह नाम है यूटेरियम और एक का नाम है हमारे पास है ट्राइटियम यह तीन नाम है हाड़ोगी किसम में हमारे पास यह क्या होता है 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 यह भी हाड़ोगी किसम में यह तीन है और वह वह भी हाड़ोगी है हमारे पास हाड़ोगी के जो नुकलिस में एक प्रोटॉन होता है वसके शेल में इलेक्ट्रोन होता है नुकलिस में एक प्रोटॉन होता है नुकलिस में एक प्रोटॉन होता है हुआ है में यह प्रोटॉन होता है और शेल में इसके पास यह हुँ हैंज है हेहाईडोजन की जैसके शेल में एक एल्ट्रोन फोन फोन इसके अंदर नेज़ाए्टरोन जिसके अंडर नहीं बाय सा DAY , जाता है नृसनी किसम भीक इसके पास है Deutereum Deut proven把它 बहुते हैं tam व् STEM होता है हमारे पास हैं किया होता है , इसके नुक्लियस में एक प्रोटॉन होता है प्लस नुक्लियस में इसके पास उसके पास इसके पास नुक्लियस में एक न्यूट्रॉन भी होता है और पर नगित्र किसे इस किसम ने प्रोटन एंड एप ने और एक इलेक्ट्रोन है जो होता है विए इसे बखिले इसे तो पर है जेन के से हाइडोजिन की बड़ बुन्याद तो रही है ना कि पर पर ड्रॉट्रउन के उपर वूलते हैं हی मारे पाड किसी भी एक बुनिया ए्ट्रेट्स कि मुенно हो सोडियम है वे डिरतों चेहाँ ऑन का ओक्रीपन बृट्रयोगर से निए इसके लिए हाइड्रोग बरते हैं इसको भी हर्टवजों बोलते हैं अब एंक चीकिसाम मेंliers यह किसी भी एटम की जो इडिटिफिकेशन होती है कि कौन सा इटम है वो नंबर अग प्रोटॉन पर होती है जितने नमबर अग्सेप प्रोटॉन वह फाला एकम हुटा जब कभी वी किसी एटम के अंदर बढ़ा एक प्रोटॉन होगा तो इसको हाइड्रोजिन बोलेंगे अ इसके पास एक proton है hydrogen इसके पास भी éta ley कोई हाईbahn इसके इंदर चल रही होती है आपको मैं बात आप बताता हूं इसके नुकलियस के power Wr. टा है सहीय और दो Player कितने यह पास इसके वो बता हो शोच ओघो लिया मैं बता एक बढ़ा प्रो ने क् pro do किसी भी एक्टम की जो हमारे पास क्या है किसी भी एक्टम की जो हमारे पास आइडेंटिफिकेशन है जिस बुन्याद में इसको पेचाना जाता है कि वह कौन सा वाला एलिमेंट है सब्सक्राइब कर थे अ iba हाथ वह Ringsलो पूर्टन के परेक्टक всем प्रेक्ट के पास प्रेधर होस्त सब्सक्राइब इसके बाइक है तो इसको हाइडरोजन बोलें कि एक प्रोटोन जब भी होगा तो वह हाइडरोजन होगा, बागी जब ठीच होगा तो इसके हमें है अब मुझे पता है number of electron or number of proton is known as atomic number atomic mass क्या होता है number of proton and neutron proton plus neutron जो होता है वो atomic mass होता है अब आप हम पूछें इसका atomic number क्या है इस वाले का atomic number क्या है तो आप में पता हैं कि इसमें a proton atomic number की definition क्या है number of proton और electron और या वो या वो दुन में सब्सक्राइब है इसको atomic number बोलते हैं कितने proton है एक तो नंबर क्या है इसका one atomic mass के लिए इसका है the number of proton and neutron proton का number और neutron का number plus करके जो भी जो होगा वह हमापकर क्या होगा वह होगा न्यूट्रोन तो है नहीं क्या है इसके पास proton है प्रोटोन है अब इसके पास इसका अच्छा इसका atomic mass क्या होगा जोन एक नंबर आपर अटमिक नंबर क्या होगा इसका इसका प्रोटोन और आपर नंबर और नंबर ओप्रोटोन and neutron is known as atomic mass उसमें एक proton है एक neutron है एक neutron है इसमें कितना हो गया दो अरी किता मसला हो गया एटरी नमबर एटरी मेन लॉज्ट सेम से अटमिक मास अटमिक मास जेशेंच एक मास 1 आड़ मास 2 चेंज हो गया इसमें आगा इसका आटमिक मास को बटा नंबर और प्रोटोन के पास एक तो इन नुट्रोन है एक तो कितना हो गया इन कि अब कि संपे हाइडोजन के हमारे पास है यह aintz होते हैं तीन कि संपे जो है ओ हतले कि सके हाइडोजन के हाइडोजन तीनों वुलिए पर Hetaly निमब पूर Epic सेम एक हे नि devo otros एक है ट्रॉटिय। अहरं स्वक्रार इंद्पर आड़े मेडि़न शेम है एक आड़े मांस ये चेंज वह ँसे नब कह ben partial मुझे इसका नमबर से कुछ तरी है हैं ओने पता अच्छा उससे पप हम हो मुझे अग करें शक्राइब करने अच्छत बड़ा वह एलिमेंट क्या वह एलिमेंट वह एटम जिनके एटमिक नंबर सेम होते हैं मगर अलग-अलग एटमिक मास होते हैं उनको बोला जा रहा होता है जाता है आइसोटोप्स हमने एकटमी डेफिनेशियन क्लास में बताई विए इफ नंबर ऋफ प्रौतॉण प्रोतख़ूड्वें इस इकल तो लंबर ओफ इलेक्ट्रों जान एस नोन इस नोन आज आयान व्स अड्यमिक्क नंबर इस तन बट एक्टमिक मास्स इफ्रेंट इस कर एब आ तो इसो तो या भूब्स था तो रूब कर बाव इसो तो बाव तो घुलन तो अब डूबर सेल्टम अभेंट अडिय तो इसो डूब्स सेले मिंन्स हैं अडि नूमिद थे इतरूम इन जुबर सेले मिह अडिमिंद दो आ यू और इनकर से लोग मास कि इस लॉन एंस एक इस लॉन इस आई-सो ऑप वो चीजें जिनका एटमिक नंबर सेम हो बार एटमिक मास चेंज हो उनको बोला जा रहा होता है क्या आइस जा रहा होता है तक बंए half बोलो झारा होता है हमारे पास आइसोटोप सिंक्राइश इसके । बात सवाल यहां पर जो है वह यह है कि hydrogen का मास क्या ले यह ले आत्यप मास वन ले ड्यक्त सू लें एकमास टूलें करति लें हरुजय का मास कुण सा है यह भी हड्रोजन है यह वी हर फ्रिंद इन वह त्रियम हम कौन सा है भài हमको तो बता हो हम कौन सा पर और नसीब उलने सौल में कि अधिकलोग में सब क्लॉरीन का 35.5 क्यूं यह 0.5 कहां स्थाया है उसकी बारे में बात हो लिए तो हमारे पास अब इसका उठाएएगे इसका उठाए उसका उठाएं किसका उठाएगे अब इसका वन रहे उसका थ्री अब हम हाइड्रोजन का मास दूसरे पि데स्ट में सोमे से सविक्षार बॉलन क्या तो इसका सार्ट पत्चास किसका है 50 का है पहले मेने की कमाई की 100 रुपया दूसरे मेने की 50 रुपया तीसरे मेने कमाई की 80 रुपया तो मेरा का एवरेज देंगे तो एवरेज बड़ा हाइडल नहीं होता है नहीं होता है यह है है यह है यह है यह यह है अब बड़ा किसी भी एक्टम के मास को जो हम उठाते हैं वह उठाते हैं लोग जो है ट्राज झाहिए जो है grabbed Hetting Basis होता któramost होता है अब करहें कि तरका यह की बारे मैं आगे बढ़े मैं कि क्या है क्या है क्या है क्या है क्या नहीं है twice नहीं है जो है वह हमारेपात थे ओब यह मास यह को है यह मारें का है ये टीमास पर यहां पर इसको इसको आप यू लिखना चाहो इसको अगे चलेंगे गरेंगे तो आगे चलते हैं क्यों क्यों है क्यों है क्यों एक सब्सक्राइब करते हैं अब आएंगे तरी है अब आए हम इसके बात करते हैं आगे कि मैं इसके मटाऊंगा इसको देख लें जो है वीडियो को पॉस्ट को लिख लें समझ लें पढ़ लें कहीं पर कन्फूजन हो आप मुझे कल ओनलाइन क्रास में पूछ सकते हैं अब बात करेंगे पर आगे चलेंगे ठीके आजयां कल हमारी ओनलाइन दास्ट वियोगी जूम पर अब जो बात है अब बात है अब आप अब आप अब जो हैं और आप आप खत्म करते हैं और हम आप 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 कारबान के तीन किसम के आप ह्रुजेन के की माश हो गए है अब हुआव प्रोडियम है ट्राइट्रेम हुआ अब बात है एक नों की हैं आप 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 एक और पॉर बात हैं हुआ अब हैं